ऐली खबन में बात करते हैं भोपाल की जहां एक पिता ने अपने चार महीने के बेटे की गला दबाकर हत्या कर दी हत्या के पीछे बजह बस इतनी थी कि पत्नी ने नसे में धुद पती के साथ रात में घर लोटने से मना कर दिया था इसी बात से गुसाए पिता ने बेटे को पतनी की गोद्म से खीचा और गला दबा कर मार डाला बच्चे के रोने की आवाज आनी बंद हुई तो आरोपी पिता उसे वही छोड़ कर भाग निकला मा और मामा बच्चे को लेकर अस्पताल पहुँचे जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोशित कर दिया पुलिस ने आरोपी को भोपाल के मुबारक पुर जोड़ से गिरफतार कर लिया है घटना राजधानी के गांधी नगर छेत्र की है जहां BDA कोईटर गोदर्मो की रहने वाली संगीता वर्मा की साधी 2015 में गाउं बढ़वेली खिर्ची पुर जिला राजगर निवासी संजे उर्फ संजू वर्मा से हुई थी रक्षा बंधर पर संगीता अपने चार महीने के बेटे आरियन के साथ माई के आई थी 8 सितंबर को संजू उसे लेने ससुराल पहुँचा था इसके बाद 3 दिनों से वही पर था सनिवार साम करीब 6 बजे वह नसे की हालत में आया और पत्नी से घर चलने की जित करने लगा पत्नी और उसकी मौसी जानकी बाई ने संजू को समझाया कि रात हो गई है कल सुबह जल्दी निकल चलेंगे तुमने नसा भी बहुत कर रखा है यह सुनते ही संजू आग बबूला हो गया और पत्नी को धमकाने लगा बोला घर नहीं चलेगी तो बच्चे को मार डालूंगा वह बच्चे को संगीता की गोच से छीनने लगा दोनों के भी जूमा जटकी सुरू हो गई संजू ने बच्चे को गोच से उठाया और दिवार में सटा कर उसका गला दबा दिया जिससे बच्चे की मौत हो गई मामा ने बताया कि संजू प्राइवेर जॉब करता है जिस कमरे में उसने आरियन की जान ली चार महीने पहले उसी में उसका जन्म हुआ था बेटे के जन्म के बाद बहन ससुराल चली गई थी रक्षा बंधन में वे भी अपनी मा के साथ आया था घटना के समय वे खेल रहा था वे छोटे भाई को बार बार याद करता है मा को रोता देख खुद भी लखने लगता है आरियन के मामा देवी सिंग ने बताया कि संजू नसे में था भांजा आरियन पहले मेरी गोद में खेल रहा था नेकिन संजू ने उसे मुझसे ले लिया मैं आरियन को देकर अपने कमरे में चला गया इसी बीच वे बेहन संगीता से घर चलने को लेकर विवात करने लगा संगीता ने बच्चे को उससे छीन कर अपनी गोद में ले लिया बाद में संजू ने उससे आरियन को छीन लिया घटना के बाद संजू फरार हो गया देवी सिंग ने बताया कि रात करीब 12 बजे उसने मुझे फोन लगाया उसने बच्चे के बारे में पूछा हमने बताया कि बच्चा अस्पताल में है उस समय उसका नसा कम हो गया था इसके बाद संजू ने फोन कार दिया तब से उसका फोन भी बंदा आ रहा है आमले